के आवास प्लस्वे भी जिनके नाम नहीं है उन गरीबों के लिए एक मुख मंतरी जन आवास योजना बनाई जाएगी और तुरंट जो नाम छूट गए उनके नाम सर्वे करके नई सूची में जोड़े जाएंगे और उन सब को निसुल्क पक्का मकान देने का काम हमारी सरक करेगी ताकि कोई गरीब बिना छबते नहीं रहे हरे गरीब को मकान देने कारीबों के लिए अब मुख मंतरी जन आवास योचना बनाई जाएगी वही सियम ने ये भी कहा कि जिनका भी नाम छूट गया है उनका सर्वे कर नई सूची में उन ही जोड़ा जाएगा और उन सभी को निसुल्क पक्का मकान सरकार की तरफ से दिया जाएगा कि मदपनेस में कोई गरीब जमीन के बिना नहीं रहेगा जिनके पास रहने की जमीन नहीं है हम निसुल्क जमीन रहने की देंगे पट्टा उपलब्ध करवाएंगे सहरों में भी हमने माफियों से जो जमीन मुक्त कराई है उन पर हम गरीबों के घर बना रहे इसके साथ ही हमारा संकल्प है कि मद अपने इसकी धर्ती पर कोई गरीब बिना छटके नहीं रहेगा मैं प्रधान मंत्री जी को हिरते से धन्यवाद देना चाहता हूँ 44 लाख मकान गाउं और सेहर में मिलाके प्रधान मंत्री आवाज हो जाके अंतरगत हमने बनाने का काम किया है प्रधान मंत्री जी धन्यवाद अभी आवाज प्लस के लगबग 22 लाख मकान बनने बाकी है लेकिन इसके बाद भी हमारे जन्पृतिजों ने मुझे कहा हमारे MLH मेरे पास मैं जा जाता हूँ कई गरीब आते हैं और कहते हैं हमारे पास कच्चा मकान है हमारा आवास प्लस में بھی नाम नहीं है और इसलिए मेरे बहणों और भाईयों आज हम ये फैसला कर रहे हैं कि आवास प्लस में भी जिनके नाम नहीं है उन गरीबों के लिए एक मुख मंत्री जन आवास योजना बनाई जाएगी और तुरंट जो नाम छूट गए हैं उनके नाम सर्वे करके नई सूची में जोड़े जाएंगे और उन सब को निसुल्क पत्का मकान देने का काम हमारी सर्वाइब। को नौकरी मिलने के बाद 50,000 बेरोजगारों को और नौकरिया दी जाएगी। वहीं सीम ने इससे पहले ध्वजा रोहन कर ओपन जीप में परेट की सलामी ली, कारिक्टरों में पुलिस और होंगार जवानों को भी समानित किया गया। उससे पहले उन्होंने भोपाल के शौरिस मारक में भारत माता को पुषप अर्पित किये और शहरीदों को शिधांज ली दी। पिलाज चनाव से पहले सियम की मुखे मंत्री जनावा सियोजना की घोशना करके सियम न चनावी दाव खेल दिया है। बिरो रिपोर्ट एंपी तक झाल